जब ये बच्चे पैदा होते हैं तो सही सलामत पैदा होते हैं, इनका आंख जो है सही रहता है। चार क्लास, पाँच क्लास तक ये लोग पढ़ते हैं और पढ़ने के बाद जो है ये अंधे हो जाते हैं। एक ऐसे परिवार की कहानी बताने जा रहा हूं जिनके घर में बच्चे तो पैदा होते हैं, लेकिन पैदा होने के पाँच छः साल के बाद अंधा ज़रूर हो जाते हैं। ये वही परिवार है, आप देख सकते हैं ये बड़ा लड़का है, ये उनकी बहन है और ये उनका जो है छोटा भाई है। आपको सुन करके ये आश्चर्य होगा कि ये लोग अभी अंधे हैं और ये लोग देख नहीं सकते हैं। लड़का जो है ये पाँच तक पढ़ाई किया है और ये जो लड़की है तीन क्लास तक पढ़ाई की है और ये लड़का चार क्लास तक पढ़ाई करके और इस वक्त पढ़ाई करना बंद कर दिया है। क्यों बंद किया है? क्योंकि इसके आंख से दिखाई देना बंद हो गया है। परिवार जो है बहुत ज़्यादा गरीब है और ये लोग इलाज करा करा करके थक चुके हैं। लोग कर्ज ले करके और ब्याज पे पैसा ले ले करके इन बच्चों का इलाज करा करके ख़त्म कर चुके हैं। अब ये पूरे तरीके से बैठ गए हैं और ये कह रहे हैं कि अगर हमारे परिवार का अब इलाज नहीं होगा तो हम लोग किसी तरीके से जान दे करके मर जाएंगे। कितनी दुखद घटना है। अब ये सोचिए, ये जो बच्चे हैं इनका इलाज हो पाएगा नहीं हो पाएगा। इनके पिताजी से जानने की कोशिश करते हैं आगे ये लोग ये क्या करना चाहते हैं। इलाज के लिए आप अपने बच्चों को क्या किए हैं अब तक और आगे क्या करना चाहते हैं?
इलाज के लिए हमको यही करना चाहते हैं कि भाई और अगर सहयोग मिल जाए तो हम तो इलाज करा सकते हैं, जी सकते हैं।
हाँ। हाँ।
अगर नहीं सहयोग मिले तो हम क्या कर सकते हैं, मर सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
यही हमारे पास एक
ये बताइए कि अगर मर जाएंगे तो इनका समाधान हो जाएगा?
तो सामना सब लोग मर जाएगा, हम ही नहीं मरेंगे, बच्चे लोग, इन लोगों को कौन देखेगा?
हम्म। हम्म। क्यों मतलब इस तरह आप बोल क्यों रहे हैं?
काहे नहीं बोलेंगे, जब ये लोग अच्छा नहीं रहेंगे तो हमको क्या होगा जिगर?
हम्म।
जिगर क्या करेंगे हम लोग?
हम्म।
हमको अच्छा अगर रहेंगे तो हम जिएंगे।
आपको अभी तक सरकार की तरफ से या किसी भी कोई मदद मिला या नहीं?
कोई कोई नहीं मदद मिला है हमको, कोई लाभ नहीं मिला है, ना सरकार से कोई मदद मिला नहीं है, न लाल कार्ड है।
हम्म। आयुष्मान कार्ड आपके पास है? हम्म। अब तक इलाज इनका कैसे चला?
अब तक हम चला रहे थे कर्जा वहाँ काट कर कमा कर, जिस तरह हम कमा रहे थे उस तरह इलाज चला रहे हैं।
हम्म। हम्म।
अगर पैसा उस समय होता तो उस समय भी इलाज कराते, मोटा पैसा लगता है, उतना हमारे पास है नहीं।
हम्म। हम्म।
हम खाने तक माता है तो इलाज कहाँ से कराएंगे सर?
हम्म।
तो हम यही सोचते हैं कि अगर कोई मदद मदद मिले
सरकार से मतलब कौन सी मदद आपको चाहिए?
सरकार से, हमको यही मदद चाहिए, लड़के लोग हमारा अच्छा हो जाए, हम हॉस्पिटल में भर्ती करा दिया जाए, अच्छा हो जाए, इलाज का खर्चा मिले, खाने का खर्चा मिले, ये सब ठीक हो जाए।
हम्म। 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 हम्म।
हमको ये दिल्ली में इलाज चलेगा, दिल्ली दिल्ली रिफर हुआ है, एम्स रिफर किया, दिल्ली ले जाओगे तो अच्छा हो सकते हैं।
बच्चों का इलाज कहाँ चलेगा? हम्म। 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 कहाँ का इलाज हुआ है?
यहाँ गोरखपुर एम्स में, राजी हॉस्पिटल में भी, प्राइवेट में भी कराए हैं, जहाँ तक शक्ति था वहाँ तक हम कराए हैं।
हम्म। हम्म।
अब हमको चलते चलते थक गए हैं, कराते कराते थक गए हैं, तो बैठे हैं बच्चे लेकर बैठ कर, जो जो जितना जुड़ता है दवा लाते हैं, टेम्पोररी में चलाते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
आज भी ड्राप पड़ रहा है, देख रहे हैं आँख से पानी गिर रहा है, अब पैसा नहीं है कि दवा लाए कि आँख में डालें।
हम्म। हम्म। हम्म।
आज के वक्त में ये ऐसे हैं कि पूरी तरीके से इनकी हालत ख़राब चुक, हो चुकी है क्योंकि इनके ऊपर कर्ज भी बहुत ज़्यादा है, बच्चों को इलाज भी कराना है और इनके आंख से देख सकते हैं ये किस तरीके से पानी गिर रहा है और परिवार में जितने बच्चे हुए हैं सारे के सारे बच्चे अंधा हो गए हैं। और आपको सुनकर के आश्चर्य हो रहा होगा कि जब ये बच्चे पैदा होते हैं तो सही सलामत पैदा होते हैं, इनका आंख जो है सही रहता है। चार क्लास पाँच क्लास तक ये लोग पढ़ते हैं और पढ़ने के बाद जो है ये अंधे हो जाते हैं। और यही बच्चे हैं आप देख रहे हैं। बाकी आपसे ये हम्बल रिक्वेस्ट है हमारी कि आप जितना हो सकता है, ये स्क्रीन पे अकाउंट नंबर है इनका, आपके पास जितना हो सके सौ पचास दो हज़ार चार हज़ार इनको मदद कीजिए, इंसानियत के नाते मदद कीजिए। और ये मासूम बच्चे हैं छोटे छोटे और ये जो रो रहे हैं बिलक रहे हैं और अपने इलाज के लिए मोहताज हैं। आपके पास जितना हो सके, ये मत सोचिएगा कि हमारे पाँच और दस रुपये से क्या होगा, बूंद बूंद से तालाब भरता है। आप अगर उतना ही मदद कीजिएगा तो इन बच्चों का जो है इलाज हो सकता है। बाकी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, क्योंकि जितना ही इस वीडियो को शेयर कीजिएगा उतना ज़्यादा इन बच्चों को और इस परिवार को मदद मिलेगा।